हेलो बच्चो आज हम सुनेंगे मिंड़ और बैल की कहानी बहुत पुरानी बात है किसी घन्य जंगल में एक तालाब था तालाब किनारे एक मिंड़ अपने बच्चों के साथ रहता था वो सबी तालाब में ही रहते और खाते पीते थे उस मेंड़क की सेहर अच्छी खासी हो चुकी थी और उस तालाव में सबसे बड़ा मेंड़क बन चुका था उसके बच्चे उसे देखकर काफी खुश होते थे उसके बच्चों को लगता कि उनके पीता ही दुनिया में सबसे बड़े और बलवान है मेंड़ भी अपने बच्चों को अपने बारे में जूटी काहानिया सुनाता और उनके सामने शक्ती शाली होने का दिखावा करता था उस मेंड़ को अपने शारिरी कत-काटी पर बहुत घमन था ऐसे ही दीन बिटते गए एक दीन मेंड़ के बच्चे खेलते खेलते तालाव से बाहर चले गए वो पास के गाव पहुचे वहाँ उन्होंने एक बैल को देखा और उसे देखते ही उनकी आखे खुली की खुली रहे गई उन्होंने कभी इतना बड़ा जानवर नहीं देखा था वो बैल को देखकर डर गए बैल ने जोल से हुंकार लगाई बस फिर क्या था मेंड़क के बच्चे डर के मारे भाग कर तालाव में अपने पिता के पास आ गए पिता ने उनके डर का कारण पुझा उन्होंने पिता को बताया कि उन्होंने उनसे भी विशाल और ताकतवर जीव को देखा है उन्हें लगता है वो दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली जीव है ये सुनते ही मेंडर के अहंकार को ठेज पहुची उसने एक लंबी सास भर कर खुद को फुला लिया और कहा क्या वो उससे भी बड़ा जीव था उसके बच्चों ने कहा हाँ वो तो आपसे भी बड़ा जीव था मेंड़क को गुसा आ गया उसने और ज्यादा सास बर कर खुद को फुलाया और पुछा क्या अब भी वो जीव बढ़ा था बच्चों ने कहा ये तो कुछ भी नहीं वो आपसे कई गुना बढ़ा था मेंड़क से ये सुना नहीं गया वो सास फुला फुला कर खुद को गुबारे की तरव फुलाता चला गया फिर एक वक्त आया जब उसका शरीर फुरी तरव फुल गया और वो फट गया और अहंकर के चकर में अपनी जान खो बैठा तो बताव बच्चों इस काानी से हमें क्या सीख मिलती है इस काानी से हमें ये सीख मिलती है कि कभी भी किसी बात का घमण नहीं करना चाहिए घमण करने से खुद का ही नुकसान होता है